Hello everyone, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में आप लोगों को पता लगने वाला है कि कैसे जो है मैंने अपनी ट्रेड ली है, क्या क्या रीजंस रहे, क्या क्या देखते हुए जो पॉइंट्स हैं वो सारी चीज़ें आप लोगों को वीडियो के अंदर ही पता लगने वाली है। थंबनेल देख के पता लग गया होगा लॉस है, लेकिन लॉस क्या हुआ है, किस वजह से हुआ है, सारी चीज़ें तो वीडियो के अंदर ही पता लगेंगी। तो वीडियो को पूरा देखना, समझना, देखना कि कहाँ मेरे से गलती हुई है, मेरी गलतियों से सीखना। चलते हैं वीडियो के अंदर।
मैंने एक मिनट का चार्ट ओपन किया हुआ है BankNifty का। हमें यहाँ पे क्या देखने को मिल रहा है कि मार्केट ने एक सपोर्ट लेवल जो है काफ़ी अच्छे से वर्क कर रहा है। जैसे ही मार्केट इस सपोर्ट लेवल को ब्रेक करता है नीचे की तरफ हमारे पास एक अच्छी कंफर्मेशन हो जाएंगी। मेरा व्यू आज डाउन साइड का रहने वाला है, अप साइड का आज मेरा व्यू नहीं है स्ट्रॉन्ग वाला। ज़्यादातर मैं ट्रेड्स जो है अगर मैं लूँगी तो फिर मैं पुट साइड में ही लूँगी। टाइम फ्रेम चेंज हो चुका है, पाँच मिनट का चार्ट मैंने यहाँ पे लगा दिया है। देखे तो फिर हमें जो है काफ़ी अच्छी एक ट्रेंड लाइन बनती हुई दिख रही है। ट्रेंड लाइन के बाद आप देखें यहाँ पे क्या देखने को मिल रहा है कि मार्केट ने उसे रिटेस्ट भी कर लिया है। ये आप देखिए मार्केट जो है यहाँ पे लोअर लो बनाता हुआ नीचे आ रहा है। ऐसा नहीं है कि भाई डायरेक्ट ही नीचे आ रहा है, जी नहीं। प्लस हमें यहाँ पे ये भी देखने को मिल रहा है कि मार्केट जो है यहाँ पे एक छोटा सा एम पैटर्न बनाया था, जो कि मैं आप लोग यहाँ पे फिलहाल बना के दिखा रही हूँ। ये आप देख सकते हैं पुट साइड में। तो यहाँ पे मैं अगर आप लोगों को पोजीशन बुक लगा के दिखाऊं कि हमारी जो एंट्री बनती है वो कहाँ बनती है, कैसे हमारा स्टॉप लॉस होगा और कहाँ जो है हमारी ट्रेड होगी, तो ये आप देख लीजिए। ये हमारा स्टॉप लॉस होता और ये हमारे नीचे साइड में ट्रेड होती। लगभग इतना तो मैं अपना टारगेट रखती ही। और फिर आप देखिए मार्केट जो है नीचे तो आया, लेकिन पहले मार्केट ने स्टॉप लॉस हिट करवाया है, यहाँ पे पूरा ऊपर चला गया, जिसकी वजह से एसएल जो है वो हमारा हिट हो गया और फिर उसके बाद यहाँ पे मार्केट नीचे आया है, जो कि काफ़ी बार होता है। ऐसा नहीं है कि नहीं होता, काफ़ी बार हो जाता है ऐसा। तो मार्केट काफ़ी बार ऐसा होता है कि लोगों को एसएल हिट करवाने के लिए ही सिर्फ जाता है और फिर वापस नीचे आ जाता है। आज के दिन यहाँ पे हमें क्या देखने को मिल रहा है, मैं सारी चीज़ें फिर से हटा देती हूँ ताकि आप लोगों को क्लियर हो जाए। ये देख लीजिए मार्केट जो है इस सपोर्ट लेवल को काफ़ी अच्छे से फॉलो कर रहा है। पहले सपोर्ट लिया, फिर ये ही जो है रेजिस्टेंस भी बन गया और लगभग जो है मार्केट साइडवेज ही था। तो कुछ खास मूव इसमें हमें आज देखने को नहीं मिली हैं, लेकिन देखा जाए तो पूरे दिन जो है मार्केट साइडवेज था। तो साइडवेज मार्केट में हमें कोई भी ट्रेड नहीं लेनी चाहिए। कोई बात नहीं। बात करें Telegram चैनल की, तो ये प्रीमियम चैनल है। Telegram चैनल पर मैंने आप लोगों को ये पोजीशन अपडेट की थी, लेकिन उससे पहले आप लोगों को ये बोला था आप लोगों को कब लेना है, जब ये four zero zero two zero के लेवल को ब्रेक करे, जो कि इसने इस लेवल को ब्रेक किया ही नहीं, तो आप लोगों की यहाँ पे ट्रेड कोई बनती ही नहीं है। और ब्रेक किया तो उसमें हमारा स्टॉप लॉस काफ़ी बड़ा था, तो इसीलिए लॉस सिर्फ मेरा हुआ क्योंकि मैंने जो है ब्रेक होने से पहले ही ट्रेड ले ली, तो ये वाला मेरा लॉस हुआ था। अब ऐसा नहीं है कि भाई मैं लॉस नहीं शेयर कर रही हूँ प्रीमियम चैनल पर, मैं लॉस भी शेयर कर रही हूँ, लेकिन आप लोगों को ये चीज़ ध्यान रखनी है कि जो चीज़ मैं आप लोग को बता रही हूँ वो पॉइंट टू पॉइंट देखनी है।
है और उसी के बाद ही ट्रेड लेनी है।
तो उम्मीद करती हूँ आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी, समझ में आ गया होगा सारी डिटेल्स वगैरह। कुछ भी डाउट्स है तो कमेंट सेक्शन है आपको, आप लोगों के लिए कमेंट करना ना भूलिएगा। और हाँ, वीडियो को लाइक भी कर देना, सब्सक्राइब भी कर देना, चैनल को लाइक्स बिल्कुल भी नहीं आ रहे हैं, लाइक करना मत भूलना। Thank you.